दोस्तों, यदि आप भी बचे हुए चावल से परेशान हैं कि रोज़ आप सोचते हो कि इस बचे हुए चावल का हम क्या करेंगे तो आपको बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप इस रेसिपी को रोज़ बनाओगे और जानबूझकर रोज़ चावल बचाओगे। तो फ्रेंड्स, ये इतनी चटपटी रेसिपी बनती है फ्रेंड्स कि मैं तो आजकल इसको रोज़ ट्राई कर रही हूँ। और फ्रेंड्स, सोचा मैंने आपके साथ भी मैं ये रेसिपी शेयर करूँ और अपना अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करना फ्रेंड्स कि किस तरह आपको ये रेसिपी लगी। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने ये आधा कटोरी ली है बचे हुए चावल की। तो फ्रेंड्स क्वांटिटी आप कम ज़्यादा भी कर सकते हो, पर फ्रेंड्स आज मेरे इतने ही चावल बचे हुए थे तो मैं इसको वेस्ट नहीं करूँगी, इस रेसिपी का आनंद लूँगी। तो यहाँ पे ले लिया है फ्रेंड्स मैंने एक बाउल, और बाउल में फ्रेंड्स जो ये चावल है इसको मैं यहाँ पे ट्रांसफ़र कर दूँगी। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैं ये जो बचे हुए चावल है इसके साथ चार चम्मच में यहाँ पे सूजी के ऐड कर रही हूँ। सूजी से क्या होगा फ्रेंड्स, इसमें जो हम रेसिपी बना रहे हैं बहुत ही अच्छा क्रंच आएगा। तो फ्रेंड्स सूजी आप यहाँ पे बढ़ा भी सकते हो, घटा भी सकते हो। तो यहाँ पे मैंने चार चम्मच सूजी ली है और बाइंडिंग के लिए फ्रेंड्स मैं यहाँ पे दो चम्मच बेसन के ले रही हूँ। बेसन से क्या होगा फ्रेंड्स, जो हमारी ये ये नाश्ता है इसमें बहुत ही गजब का स्वाद भी आएगा और बाइंडिंग के लिए भी बेसन परफेक्ट है। यहाँ पे एक टमाटर लिया है मैंने फाइन चॉप किया हुआ, तो टमाटर को मैं यहाँ पे ऐड कर दूँगी। टमाटर की जो खटास इस नाश्ते में आएगी बहुत ही अमेजिंग आएगी, नाश्ते का जो स्वाद है वो सौ गुना ज़्यादा और बढ़ जाएगा। और यहाँ पे ले रही हूँ फ्रेंड्स मैं ये बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरा धनिया फ्रेंड्स मैंने खूब सारा डाला है, हरे धनिया से बहुत ही अच्छा इसमें स्वाद आएगा। एक चम्मच ले रही हूँ यहाँ पे कुटा हुआ अदरक। अदरक से भी इसमें बहुत ही गजब का स्वाद आएगा। आधा चम्मच मैं यहाँ पे चिली फ्लेक्स ऐड कर रही हूँ। स्वाद अनुसार फ्रेंड्स मैं नमक ऐड कर रही हूँ। और फ्रेंड्स यहाँ पे आधा चम्मच मैं यहाँ पे इसके बाद ले रही हूँ, यहाँ ये मैंने शुगर लिया है फ्रेंड्स, ये चीनी का बोरा है। जो चीनी है वो नमक को बहुत ही अच्छे से बैलेंस करती है। और चुटकी भर मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर ऐड किया है, इससे नाश्ता देखने में बहुत ही गजब का लगेगा। और फ्रेंड्स इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ पे आप इसके साथ सब्जियाँ भी ऐड कर सकते हो, पर मैंने यहाँ पे इसको बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया है। पर जितना हमने यहाँ पे इसके साथ सामग्री ऐड की है बचे हुए चावल के साथ, इतनी परफेक्ट है फ्रेंड्स, इसमें ही आपका नाश्ता बहुत ही लाजवाब बनेगा। कोई नहीं कह सकता कि फ्रेंड्स जब आप ये नाश्ता सर्व करोगे कि आपने ये बचे हुए चावल से ये नाश्ता बनाया है। तो इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है और जिस कटोरी से मैंने यहाँ पे आधा कटोरी चावल लिए थे उसी आधे कटोरी से मैंने यहाँ पे आधी कटोरी यहाँ पे पानी की ऐड की है। तो फ्रेंड्स इतना पानी इसमें काफ़ी है और इस तरह का फ्रेंड्स ये बैटर बन जाएगा। इससे ना ज़्यादा आपको गाढ़ा रखना है ना ज़्यादा पतला, कंसिस्टेंसी बिल्कुल इसी तरह की आपको रखनी है। और यहाँ पे फ्रेंड्स हम इसको पाँच मिनट के लिए इसी तरह छोड़ देंगे ढक्कन से कवर करके, ताकि जो सूजी है हमारी बहुत ही अच्छे से फूल जाए। पाँच मिनट हो गए हैं फ्रेंड्स और ये देखिए हमारी जो सूजी है बहुत ही अच्छे से फूल गई है।
और फ्रेंड्स अब आप क्या करें, एक बार चम्मच से इसको नाश्ता बनाने से पहले एक बार इसको थोड़ा चला ले, ताकि जो बैटर है नीचे बैठा हुआ होगा तो फ्रेंड्स वो हमारा अच्छे से एक एक साथ सारा सेट हो जाएगा। तो आइए फ्रेंड्स इस नाश्ते को बनाते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने एक पहले ही पैन रख दिया है। पैन हमारा बहुत ही अच्छे से गर्म हो गया है। और फ्रेंड्स यहाँ पे मैं दो चम्मच इस तेल से ग्रीस कर रही हूँ। इससे क्या होगा फ्रेंड्स, जो हमारे ये नाश्ता है बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं और फ्रेंड्स थोड़ा इसमें एक टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आएगा तेल का। तो कम तेल में मैं ये नाश्ता बना रही हूँ और इसका टेस्ट आपको खा के ही पता लगेगा। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। फ्रेंड्स नाश्ते को और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए हैं राई के दाने। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप जीरा भी ऐड कर सकते हो और सफ़ेद तिल, काले तिल को भी ऐड कर सकते हो। तो फ्रेंड्स जो बैटर है वो मैं तवे पे फैला दूँगी और ध्यान रहे फ्रेंड्स जो बैटर है वो आप बैचुला के मदद से धीरे धीरे फैलाएँ। और यहाँ पे फ्रेंड्स मेरा जो ये तवा है बहुत ज़्यादा बड़ा है तो इसलिए मैं इसको पूरे तवे पे नहीं फैलाऊँगी। इसको मैं धीरे धीरे मीडियम साइज़ को मेरे को इसको मोटा रखना है, ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा मोटा। तो फ्रेंड्स इस तरह आप बैचुला के मदद से इसको अच्छे से सेट कर दें। तो फ्रेंड्स ये बचे हुए चावल से इतनी अमेजिंग रेसिपी है। इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि जो बचे हुए चावल से परेशान हो जाते हैं तो उनको पता भी नहीं है कि बचे हुए चावल से हम कितनी अमेजिंग रेसिपी बना सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से सेट कर दिया है और यहाँ पे आप इस बैटर को किसी तरह भी इसको सेट कर सकते हो। और ये देखिए फ्रेंड्स, अब मैं ढक्कन से इसको कवर करके तीन मिनट के लिए अच्छे से कुक कर लूँगी। गैस की फ्लेम बिल्कुल आप लो रखें, लो फ्लेम पे आप इसको पकाएँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे तीन मिनट हो गए हैं और हम चेक करते हैं हमारा जो ये बचे हुए चावल से नाश्ता बना रहे हैं कितना कुक हो गया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए ऊपर से ये अच्छे से ड्राई हो गया है, तो इसका मतलब हमारा जो नाश्ता है एक तरफ से ही गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो ऊपर से फ्रेंड्स मैं थोड़ा तेल से इसको ग्रीस कर दूंगी। इससे क्या होगा, जो हमारा ये नाश्ता है देखने में भी बहुत ही ज़्यादा शाइनिंग ही लगेगा और टेस्ट भी बहुत ही गजब का आएगा। तो फ्रेंड्स इस तरह आपको इसको अच्छे से ऊपर से भी थोड़ा तेल लगा देना है। तो यहाँ से फ्रेंड्स मैंने तेल लगा दिया है और इसको अब पलटते हैं, देखते हैं ये अच्छे से क्रिस्पी हो गया है एक तरफ से या नहीं। तो ये देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा कलर आया है, एक तरफ ये बहुत ही अच्छे से सिक गया है। तो अब हम इसको ढक के कवर करके नहीं पकाएंगे, इसको खुला ही दूसरे तरफ पकाएंगे और इसी तरह गोल्डन ब्राउन होने तक। तो फ्रेंड्स मेरे चैनल का नाम है annpurna khana with gana। खाना तो हो गया है तो मुझे गाने का प्रचार प्रसार भी करना है क्योंकि मुझे संगीत से बहुत ज़्यादा प्यार है। तो जब तक ही हमारा नाश्ता सिकता है तब तक थोड़ा सा मैं गाना गुनगुनाती हूँ। पत्ता पत्ता बूटा बूटा पत्ता पत्ता बूटा बूटा, हाल हमारा जाने क्या, पत्ता पत्ता। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जो हमारा नाश्ता है वो भी बहुत ही अच्छे से सीख गया है, दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन हो गया है और इसको मैंने एक यहाँ पे प्लेट में निकाल लिया है। और फ्रेंड्स यहाँ पे मैं पिज़्ज़ा कटर से इसको कट कर रही हूँ। आप इसको कोई से शेप में भी कट कर सकते हो और यहाँ पे मैं इसको ट्रायंगल शेप में इसको कट कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स आप ज़रूर बताना कि जो मेरे गाने हैं आपको कैसे लगते हैं। तो फ्रेंड्स यदि आपको पसंद आते हैं खाने के साथ मेरे गाने तो फ्रेंड्स मैं ज़रूर गाऊँगी और थोड़ा मेरा भी जो आपका सहयोग है मेरे लिए एक आशीर्वाद रहेगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स कितना अमेजिंग नाश्ता बना है और वीडियो पूरा देखें कि जब मैं इस थाली को सर्व करूँगी तो आपके मुंह में पानी आने वाला है फ्रेंड्स, मैं गारंटी देती हूँ। और इतना जो अमेजिंग रेसिपी है, यहाँ पे मैं चावल के साथ ये नाश्ता बनाया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने जीरा आलू और पुदीने की चटनी और टमाटो की चटनी और फ्रेंड्स यहाँ पे मैं ये दही ली है फ्रेंड्स मैंने और दो हरी मिर्च और यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने दो तीन टुकड़े लिए हैं यहाँ पे अदरक के और यहाँ पे थोड़े से मैंने कड़ी पत्ते के यहाँ पे पत्ते रखे हैं। इससे हमारा नाश्ता देखने में और ज़्यादा मज़ेदार लगेगा। और बचे हुए चावल से इतनी गज़ब की रेसिपी फ्रेंड्स कि मैं इसका स्वाद आपको ऐसे नहीं बता सकती। आपके जो चावल बचे हुए होंगे, आप इस रेसिपी को जब ट्राई करोगे फ्रेंड्स तभी आप इस रेसिपी का आनंद उठा सकोगे। तो फ्रेंड्स मेरे हिसाब से तो ये जो नाश्ता है बहुत ही अमेजिंग है। आप जब मेहमानों को ये रेसिपी सर्व करोगे तो वो नहीं बताएंगे फ्रेंड्स कि आपने ये बचे हुए चावल से ये रेसिपी बनाई है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे सुपर टेस्टी डिलीशियस ये रेसिपी बन के तैयार हुई है और आप इस चटनी के साथ मेरे साथ इस रेसिपी को एंजॉय कीजिएगा और अपना अनुभव भी मेरे साथ फ्रेंड्स शेयर कीजिएगा कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और फ्रेंड्स यहीं पे मैं वीडियो का एंड करती हूँ। Thank you.